Hello friends, welcome back to my channel the taste of India. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, दिवाली आने वाली है और दिवाली आए और घर पे मिठाई ना बने ऐसा हो सकता है क्या? नहीं ना। तो चलिए बनाते हैं बहुत ही टेस्टी सी mung daal की barfi. इस बर्फ़ी को बना के आपका दिल बिल्कुल गार्डन गार्डन होने वाला है, क्योंकि बहुत ही शानदार सी ये बर्फ़ी बनने वाली है। आप इसे देख के भी अंदाज़ा लगा ही सकते होंगे कि भाई वाकई बहुत ही शानदार सी बर्फ़ी दिख रही है। दिखने में जितनी शानदार है ना, खाने में उतनी ही टेस्टी है। यकीन मानिए, अगर आपने इसे बना लिया और घर पे अगर दिवाली पे कोई गेस्ट आए तो आप उन्हें बताएंगे कि घर पे बनी हुई है तो यकीन ही नहीं करेंगे, क्योंकि बनी इतनी अच्छी है। तो चलिए इसे बनाते हैं बहुत ही टेस्टी सी बर्फ़ी। फ्रेंड्स, मैं इसे बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में बना रही हूँ, मतलब आप मान के चलिए दो किलो की ये बर्फ़ी मैंने बनाई है। आप कम भी बना सकते हैं। इससे पहले आप अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको रोज़ रोज़ नई नई वीडियो मिल सके और आप भी इस तरह से यमी यमी सा खाना बना सकें। फ्रेंड्स, आप ये बर्फ़ी बनाने के लिए साबुत मूंग भी भिगो के रख सकते हैं या चाहे तो इस तरह से दाल भी ले सकते हैं। तो मैंने तो दाल ही ले ली है, दो किलो मैंने दाल ली है, अच्छे से ओवरनाइट भिगो लिया है। अब जो वो रात वाला पानी होता है भीगा हुआ, उसे हटा देना है और एक बड़े से बाउल में इसे निकाल लेना है और फिर अच्छे से इसे साफ़ पानी से धो लेंगे। सिर्फ और सिर्फ एक बार धोना है और फिर जो इसका पानी है इसे निकाल देना है। इसके साथ जो छिलके हैं उसे नहीं हटाएंगे, छिलके के साथ ही बनाएंगे क्योंकि छिलकों में बहुत ही प्रोटीन होता है और बहुत ही टेस्टी छिलकों के साथ ही बनेगी। आप देखिएगा बहुत ही कमाल की बर्फ़ी बनने वाली है। अब इसे मिक्सर जार में डाल के हमें अच्छे से फाइन पेस्ट बना लेना है, बिल्कुल बारीक पीस लेना है। आप चाहे तो दो बार में पीसे चाहे पीसे, इस तरह से मिक्सर जार में डालना है और अच्छे से इसे पीस लेना है। हल्का पीसने में आपको टफ लगे तो थोड़ा सा दूध डाल के पीसिएगा, पानी नहीं डालना है। तो इस तरह से अच्छे से मैंने इसे पीस के तैयार कर लिया है। आप देख सकते हैं बहुत ही शानदार दाल पिस चुकी है, बिल्कुल भी इसमें दाने नहीं हैं। अब सीधा हमें इसे डालना है कढ़ाई में। अब कढ़ाई आप मोटे तले की लीजिएगा फ्रेंड्स, ताकि ये चिपके नहीं। कढ़ाई में डाल के पाँच मिनट अच्छे से पहले इसे चला लेंगे। अच्छे से मैंने पाँच मिनट इसे चला लिया है। कढ़ाई में पहले मैंने अभी कुछ भी नहीं डाला है, जैसे कि आपने देखा घी वगैरह कुछ नहीं डाला है। पाँच मिनट चलने के बाद हमें इसके अंदर आधा लीटर या आधे लीटर से ज़्यादा थोड़ा दूध डाल दिया है मैंने और फिर अच्छे से दूध के साथ हमें इसे पकाना है। चलाते हुए लगातार मैंने इसे पकाया है। अब इस जगह गैस की जो फ्लेम है हमें मीडियम ही रखनी है। मीडियम फ्लेम पे हमें इसे पकाना है ताकि ये जो दाल है बहुत ही अच्छे से पक जाए। लगातार मैं इसे चला रही हूँ। आप इसका कलर भी देख सकते हैं, बहुत ही क्रीमी सी दिख रही है और जब ये पकने लगेगी तो इस तरह से ये हल्की हल्की गाढ़ी होने लगेगी। अब आप देख सकते हैं अच्छे से ये सिमटने लगी है। अभी हालांकि ये पकी नहीं है, इसे पकाना बहुत मतलब इसमें टाइम लगेगा। लगभग एक से डेढ़ घंटे में पक के ये तैयार होगी, मतलब पूरी बर्फ़ी, क्योंकि मैंने दो किलो की जो बनाई है। अब मैंने इसमें घर के दूध की जो मलाई होती है वो डाल के फिर से पकने के लिए छोड़ दिया है। जब तक वो हल्की पकती है, हमें थाली, ट्रे जो भी हमें जिसमें बर्फ़ी बनानी है उसे तैयार करना है। 20 मिनट मैंने अच्छे से पकने के बाद इसमें चीनी डाली है। मैंने इसके अंदर आधा किलो चीनी डाली है। आप क्वांटिटी कम ज़्यादा रख सकते हैं। तो आधा किलो चीनी डाल के फिर से अच्छे से इस तरह से इसे मिक्स कर लेना है। जब आप चीनी डालेंगे तो फिर से ये मेल्ट होने लगेगी और लगातार इस जगह में चलाते रहना है। आप हल्का इसका कलर भी देख सकते हैं, शाइनी शाइनी सी दिख रही है और बहुत ही अच्छे से ये पक रही है। लगातार चलाते हुए फिर से मैंने पंद्रह मिनट पकाया है। इस जगह फिर मैंने डाल दिया है गुलाब जल और इलायची का पाउडर। ये फ्लेवर के लिए डाला है, आपके पास हो तो डालें, वरना आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब अच्छे से मैंने चीनी पकने तक इसे पकाया है। फिर मैंने इसके अंदर ग्रीन फूड कलर डाल दिया है। मूंगिया कलर आए इसलिए मैंने डाला है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आपके पास हो तो डालें, वरना आप वैसे भी बना सकते हैं। जब बिल्कुल अच्छे से ये पक जाए और अच्छे से थिक हो जाए तब हमें इसमें घी डालना है। वैसे तो ये तीन बड़े चम्मच घी से बन के तैयार हो जाएगी, पर मैंने इसमें ज़्यादा ही डाला है क्योंकि मैं घी खाने की शौकीन हूँ। तो अच्छे से मैंने घी डाल के फिर से इसे पका लिया है। अब आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से थिक होने लगी है। फिर से मैंने इसमें तीन बड़े चम्मच घी डाला है। तो फ्रेंड्स, आपने देखा बहुत ही कम घी में भी ये बर्फ़ी बनके तैयार हो सकती है। और फ्रेंड्स, आप चाहे तो बिना छिलके वाली दाल लेके उससे भी बना सकते हैं। जैसे आपको दाल पसंद हो वैसे लेके बना सकते हैं। जब अच्छे से इस तरह से ये डो फॉर्म में आ जाए और सिमटने लगे तब आपको गैस की फ्लेम ऑफ करके जो थाली और जो ट्रे तैयार की है तुरंत ही उसमें डाल देना है। इस जगह आपको जल्दबाजी करनी है क्योंकि ये फटाफट से जमने लगती है। इस स्टेज पे कर दिया है अच्छे से फटाफट फटाफट ये काम करना है। आप चाहे तो किसी की मदद भी ले सकते हैं। अच्छे से इस तरह से जमा दिया है। फिर मैंने एक ट्रे में ड्राई फ्रूट लगाए हैं, एक में मैंने चांदी का वर्क लगाया है। जैसे आपको गार्निश करना पसंद हो ना, आप वैसे कर सकते हैं। अब इसे आधा घंटा सेट होने के लिए रख देंगे। आधे घंटे में अच्छे से सेट हो जाएगी, फिर ही हमें इसी की कटिंग करनी है। तो पहले अच्छे से मैंने इसे ठंडा होने दिया है और फिर मैंने इसकी ठंडा होने के बाद ही हमें इसकी कटिंग करनी है, वरना ये बिखर सकती है। तो आराम से अच्छे से इसे ठंडा होने दे, फिर कटिंग करें। तो ठंडा होने के बाद मैंने इस तरह से इसे काट लिया है। छोटे बड़े पीसेस में जैसे काटना पसंद हो वैसे आप इसे काट सकते हैं। तो बहुत ही अच्छे से ये कट रही है, आप देख सकते हैं जिस तरह से चाकू चल रहा है, मतलब अच्छे से ये बनी है, अच्छे से सेट हुई है। आप चाहे तो आप इसे 15 से 20 दिन के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। तो मैंने अच्छे से सारी बर्फ़ी को निकाल लिया है। थाली में भी देख सकते हैं बिल्कुल नहीं चिपकी है, बहुत ही अच्छे से ये बर्फ़ी सेट हुई है। तो फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी पसंद आए तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आप भी इस दिवाली बना के इसे इंजॉय कीजिएगा और सभी को आप ये खिलाइएगा। मुझे तो ये रेसिपी बहुत ही पसंद है।
आपको पसंद आए तो आप भी बना के इसे एंजॉय करें। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। और फ्रेंड्स, आप सभी को मेरी तरफ से दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं। Thank you so much friends.